मध्य प्रदेश के शिवपुरी में ट्रक के कीचड़ में फंसने के बाद जब उसे कई लोग धक्का मारकर बाहर निकालने की कोशिश करने के बाद थक गए तो एक हाथी काम आया। हाथी ने धक्का देकर भारी भरकम ट्रक को कीचड़ से बाहर निकाल दिया। अब इस घटना का वीडियो जमकर सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है। मध्य प्रदेश के शिवपुरी में ट्रक के कीचड़ में फंसने के बाद क्रेन की जगह एक हाथी ने अपनी ताकत से उसे धक्का देकर बाहर निकाल दिया। घटना भटौआ गांव की है, जहां अमृतसर से नांदेड़ जा रहे एक जत्था रुका था। जब ये जत्था वहां से निकला तो लगातार हो रही बारिश के कारण सूखी मिट्टी कीचड़ में बदल गई, लिहाजा ट्रक उस कीचड़ में फंस गया। लोगों ने धक्का देकर उसे कीचड़ से निकालने की कोशिश की, लेकिन कई कोई फायदा नहीं हुआ। इसके बाद एक महावत ने हाथी से ट्रक को धक्का दिलवाया। हाथी की ताकत से ट्रक गीली मिट्टी से बाहर निकल गया। दरअसल सिख समुदाय का एक जत्था अमृतसर से महाराष्ट्र के नांदेड़ जा रहा था। इसी दौरान ये जत्था कोलारस के भटौआ गांव में सिख समाज के सेवादार के यहाँ रुका हुआ था। जत्थे में शामिल गुरुदेव सिंह ने बताया कि ग्रामीण क्षेत्र में होने के कारण उनके जत्थे में शामिल ट्रकों को कच्चे रास्ते पर खड़ा करना पड़ा था। अचानक हुई तेज बारिश के चलते मिट्टी कीचड़ में तब्दील हो गई, जिससे कई ट्रक मिट्टी में फंस गए थे। ट्रक को निकालने के लिए जत्थे में शामिल सिख समाज के लोग प्रयास कर रहे थे। जत्थे में शामिल हाथी ने भी सहयोग किया और मिट्टी में फंसे तीन ट्रकों को उसने अपने ताकत से कीचड़ से बाहर निकाल दिया। उसके महावत ने कहा कि हाथी बहुत बुद्धिमान है और उसे ऐसे कामों में मजा आता है। सिख जत्थे के साथ हाथी अमृतसर से ही साथ आया है, जो महाराष्ट्र के नांदेड़ में होने वाले दशहरा के पर्व पर आयोजित मेले में शामिल होगा। इस जत्थे में सात घोड़े भी शामिल हैं। ऐसे ही लेटेस्ट रोचक न्यूज़ पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें और देखते रहें latest news अपडेट।